सोशल मीडिया पर शुव जमाई की पिटाई का ये वीडियो धडले से वाइरल हुआ शुव जमाई को पीटा इस पिटाई के वीडियो के वाइरल होने के बाद हर किसी के मन में ये सवाल था कि आखिर किस बात पर सुव जमाई को इतना गुस्सा आ गया श्वेब जमाई को ही दोड़ा लिया तो अब इसकी वजह भी सामने आगई हो ना सिर्फ वजह सामने आई श्वेब जमाई ने उनके बेटे को हराम कहा था और हराम कहने की पीछे की वजह थी सुबोई खान का हिंदू से शादी करना जो नया वीडियो सामने आया है उसमें श्वेब जमाई कहते वे सुने जा रहे हैं कि इन्होंने निकाह नहीं किया बलकि बगैर निकाह के शादी की उसका बच्चा भी हराम होगा जमाई ने इस बात को इसलिए कहा क्यूंकि सुबोई खान ने खिंदू से शादी की है उनके पती का नाम नील पटेल है और ये पूरा फसाद उस मौके पर हुआ जब अशोक पंडित की फिल्म 72 हूरे को लेकर चर्चा चल रही थी और इस दौरान महिला पर की गई व्यक्तियर टिपड़ी के बाद में पूरा हंगामा परवान चड़ा इस मामले को लेकर सामने आया नया वीडियो दिखाएं उससे पहले आपको बता दें कि इस मामले पर कपिल मिश्रा की भी प्रितिक्रिया आई है उन्होंने वीडियो को शेर करते हुए कहा है कि इतना सुनने के बाद सुबोई खान ने वही किया जो भारत की हर बेटी करेगी हिंदूों के खिलाब जहर उगलने वाला शुव जमाई इंडियन मुसलिम फाउंडेशन का देक्ष है वही सुबोई खान राष्ट्रिय जागरा अभियान की सयोजग है और साथी कबीर फाउंडेशन की संस्थापक है सुबोई खान ने शुव जबाई की पिटाई के दौरान कहा भाग यहां से तेरी आउकात क्या है और अब आप वो वीडियो देखिए जिसके वज़ा से सुबोई खान का गुसा सात्वे आस्मान पर पहुँच गया तो वह जिला में शामिन होगा और बच्चा भी हराम चलिगा वीके नूज राश्ट्रके नाम